सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। नवरात्रि के तीसरे दिन या फिर शुक्रवार के दिन, क्या तो आप नवरात्रि के तीसरे दिन इस उपाय को कीजिए, क्योंकि माता के नवरात्रि चल रहे हैं और इस उपाय को करने पर माता की आपके ऊपर असीम कृपा होगी। या फिर आप अभी इस उपाय को नहीं कर सकते नवरात्रि में, तो फिर किसी भी हफ्ते के किसी भी शुक्रवार को इस उपाय को कर सकते हैं। यदि पति और पत्नी में झगड़ा हो रहा है, बन ही नहीं रही है, बात अदालत तक पहुंच गई है, तो उसके लिए भगवान शिव, जिन्होंने मातंग का अवतार लिया था और माता पार्वती ने मातंगी का अवतार लिया था, तो भगवान शिव मातंग बने थे और माता पार्वती मातंगी बनी थी। तो भगवान मातंग और मातंगी का नाम लेकर एक कमल का पुष्प, जो कमल का फूल आता है, उस कमल के पुष्प को लेकर उस पुष्प में थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए। थोड़ी सी आपको इस कमल के पुष्प में हल्दी डाल देनी है। हल्दी डालने के बाद में इस कमल के पुष्प को माता मातंगी का नाम लेकर इन्हीं नवरात्रि के तीसरे दिन या फिर शुक्रवार के दिन, जो कि कल पड़ रहा है, शुक्रवार के दिन किसी भी देवी के मंदिर में देवी के चरणों में समर्पित कर दीजिए। पति या पत्नी दोनों में से कोई भी इस उपाय को कर सकते हैं। देवी के चरणों में एक कमल पुष्प जिसमें थोड़ी सी हल्दी भी डली हुई हो, मातंगी माता का नाम लेकर समर्पित कर दीजिए। उसके बाद में यदि अदालत में भी बात चल रही होगी तो वह केस खत्म हो जाएगा, पति और पत्नी में प्रेम संबंध बनेगा और उनकी बात तलाक तक नहीं पहुंचेगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।